हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और यहाँ पर आपको ये दिख रहा है वेबसाइट ई दृष्टि डॉट इन और नवत्र की उस वेबसाइट पे आपको बुक मिलेगी। समसामयिक घटनाओं की मासिक पत्रिका है ये। और अब तक जो हम Current Affair इस बुक से कर रहे थे वो मई का था, यानी कि उसमें अप्रैल, मार्च, अप्रैल, मई सबका दिया था Current Affair, लेकिन मई का जो होता है ज़्यादा है। और अब इनकी जून की भी मासिक पत्रिका आ चुकी है। इसका पूरे महीने भर का जो Current Affair है वो यहाँ पर हम करने की कोशिश करेंगे, पूरी पत्रिका को यहाँ पर पढ़ने की और समझने की कोशिश करेंगे। ये वीडियो सभी के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि Current Affair सभी एग्ज़ाम में आजकल आता है। तो ये देखिए, इसका कवर पेज यहाँ पर आपको ये दिख रहा है, ये कवर पेज है। इसमें ये प्रधानमंत्री हमारे भारत के हैं नरेंद्र मोदी जी, और अमेरिका के राष्ट्रपति हैं जो बाइडन जी, और प्रधानमंत्री जी अमेरिकी यात्रा पे गए थे। ये इनकी पहली आधिकारिक यात्रा थी, ठीक है। तो इस तरह का कवर पेज बना हुआ है और इसके, इसमें जितने भी क्वेश्चन है कोशिश करेंगे हम पूरी करने की। और बहुत अच्छी ये जो है बुक लगती है मुझे, मैं खुद भी इससे पढ़ती हूँ, इसीलिए मैंने सोचा कि क्यों ना इसकी वीडियोस चैनल पर डाली जाए। तो ये देखिए, राष्ट्रीय परिदृश्य से सबसे पहले इसमें दिए हुए हैं क्वेश्चन। प्रधानमंत्री की अमेरिका की आधिकारिक यात्रा, जिसका कवर पेज है उसी से रिलेटेड पहला क्वेश्चन है। ये देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अमेरिका की आधिकारिक यात्रा कब की थी? तो इन्होंने 21 से 24 जून 2023 को की थी और प्रधानमंत्री के रूप में ये उनकी पहली अमेरिकी आधिकारिक यात्रा थी, मैं पहले ही बता चुकी हूँ। इससे पहले पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह जी 23 से 25 नवंबर 2009 के बीच अमेरिका की आधिकारिक यात्रा पर गए थे। जो बाइडन जब से राष्ट्रपति बने हैं तो नरेंद्र मोदी जी अमेरिका की आधिकारिक यात्रा करने वाले तीसरी दुनिया के ये पहले नेता हैं, ठीक है। आर्थिक रूप से कमज़ोर राष्ट्र और विकासशील देश जो होता है उसके लिए बात हो रही है। सारी अलग अलग दुनिया के रूप में इनने राष्ट्र को बांट रखा है। इस यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 21 जून 2023 को, यही मैं यहाँ पर आपको बताने वाली थी कि 21 जून को क्या होता है ये आपको याद होना चाहिए। तो यहाँ पर ये लिखा हुआ भी 21 जून को नौवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के उपलक्ष्य में संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में आयोजित ऐतिहासिक कार्यक्रम का नेतृत्व किया, ठीक है। ये क्वेश्चन आ सकता है कि नौवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर हमारे राष्ट्र प्रधानमंत्री जी कहाँ की यात्रा पर गए थे, तो इसलिए इस यात्रा के दौरान जो है वो बहुत सारे यहाँ पर जो है काम हुए, बहुत सारे यहाँ पे योजनाएँ बनाई गई। तो उसमें जो है सबको यहाँ पे बताना था तो ये बहुत बड़ा वो हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर देखिए, वॉशिंगटन डीसी में राष्ट्रपति जो बाइडन ने नरेंद्र मोदी का रेड कारपेट पर स्वागत किया और दोनों नेताओं ने ऐतिहासिक शिखर सम्मेलन का जो है आयोजन आयोजन किया। ये सब इसमें लिखा है। रक्षा क्षेत्र में बहुत कुछ यहाँ पर इनकी अपने समझौते हुए। तो अमेरिकी कंपनी जनरल इलेक्ट्रिक यानी कि जी ई एरोस्पेस और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के बीच समझौता हुआ। इस समझौते के तहत भारत के लड़ाकू विमान तेजस के लिए जी ई एफ चार सौ चौदह इंजन बनाया जाएगा। भारत विश्व का पांचवा देश बन जाएगा जो ये इंजन बनाएगा।
इसके साथ साथ दोस्तों अंतरिक्ष के क्षेत्र में बहुत सारे समझौते हुए। ये देखिए अमेरिकी जो अंतरिक्ष एजेंसी है नासा और भारत का है इसरो, वर्ष 2024 में अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन के लिए संयुक्त मिशन भेजने के लिए सहमत हुए हैं। इसके साथ साथ आर्टेमिस अकॉर्ड पर संधि पर हस्ताक्षर हुए हैं। इस संधि पर हस्ताक्षर करने वाला भारत जो है वो सत्ताईसवां देश बन गया है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको याद कर लीजिएगा। अकॉर्ड जो आर्टेमिस अकॉर्ड संधि क्या है, ये वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में बाह्य अंतरिक्ष संधि, ठीक है, बाह्य अंतरिक्ष से रिलेटेड है, संधि पर आधारित असैन्य अंतरिक्ष अन्वेषण को दिशा निर्देशित करने के लिए तैयार किए गए गैर बाध्यकारी सिद्धांतों का एक सेट है। यह वर्ष 2025 तक चंद्रमा पर मानव को फिर से भेजने का अमेर, अमेरिका के नेतृत्व में से एक प्रयास है, ठीक है। तो ये इसके साथ साथ इनके समझौते हुए हैं। व्यापार के क्षेत्र में भी बहुत सारे समझौते हुए हैं, तो यहाँ पर इन्होंने काफ़ी समझौते कर रखे हैं। तो ये मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। अब अगला क्वेश्चन यहाँ पर इम्पोर्टेंट है कि पांचवा राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक, ये राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक से संबंधित है, राज्य से रिलेटेड। तो ये देखिए ये जो है कब जारी किया गया, सात जून 2023 को जारी किया गया। किस अवसर पर? विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस। तो सात जून को, यानी कि दो जून की रोटी यानी कि सात जून को होती है, तो याद कर लीजिएगा इसको। किसके द्वारा? केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मांडविया के द्वारा ये सूचकांक तैयार किया गया। भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानव प्राधिकरण F double S A I, F F S F S S I A I कहते हैं जिसे वो। इस सूचकांक का क्या है, में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को तीन श्रेणियों में बांटा गया, बड़े राज्य, छोटे राज्य और केंद्र शासित प्रदेश। पांच मापदंड इसमें देखे गए थे, मानव संसाधन और सं, और संस्थागत डाटा, डाटा अनुपालन, खाद्य परीक्षण अवसंरचना और निगरानी, प्रशिक्षण और क्षमता निर्माण, इसके साथ साथ उपभोक्ता सशक्तिकरण। ये पांच यहाँ पर पॉइंट देखे गए थे। फिर यहाँ पर पूरा सूचकांक जारी हुआ था। इस सूचकांक की शुरुआत 2018-19 में देश में खाद्य सुरक्षा से जुड़े पारिस्थितिकी में पर प्रतिस्पर्धी और सकारात्मक बदलाव लाने के उद्देश्य से की गई थी। अब इसमें देखिए टॉप टॉप में कौन कौन है, ये इंपॉर्टेंट है। तो देखिए बड़े राज्यों में टॉप में है केरल, उसके बाद पंजाब, फिर तमिलनाडु। छोटे राज्यों में गोवा, मणिपुर और सिक्किम। केंद्र शासित प्रदेशों में नंबर एक जम्मू कश्मीर, दूसरा चंडीगढ़, तीसरा दूसरा दिल्ली, तीसरा चंडीगढ़, ठीक है। तो ये सूचकांक में ये टॉप थ्री याद रखिएगा। तो इस तरह से इसके अलावा केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जिलों के लिए ईट राइट, ईट माने खाने वाला है यहाँ पे, चैलेंज के दूसरे चरण में विजेताओं को भी सम्मानित यहाँ पर किया गया। तो ये सब इसमें लिखा हुआ है। असाधारण परिणाम वाले अधिकांश जिलों में उल्लेखनीय रूप से तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, पश्चिमी बंगाल और उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र की स्थिति महाराष्ट्र में स्थित थे, ठीक है। तो असाधारण जो परिणाम मिले, मतलब जो ऐसे थे कि जो जिनकी उम्मीद नहीं थी, ठीक है। अगला है, ये सब इसमें इसी के बारे में दिया हुआ है कि और तथ्य क्या है, तो ये इतना ज़रूरी नहीं है, जो इम्पोर्टेंट है। आईआईटी जोधपुर में रूफ टॉप सौर फोटोवोल्टिक परियोजना, इस टाइप के क्वेश्चन याद कर लीजिएगा क्योंकि बच्चों के आजकल करंट अफेयर में ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं कि बच्चों को लग रहा है ये क्वेश्चन हमने आज तक पढ़ा नहीं। आईआईटी जोधपुर जोधपुर में रूफ टॉप, रूफ टॉप का मतलब आप समझ गए, रूफ माने क्या होता है कि छत, रूफ टॉप सौर फोटोवोल्टिक परियोजना। तो यहाँ पर 14 जून 2023 को पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है क्या हुआ था। एक मेगावाट क्षमता की ये परियोजना जो है स्टार्ट की गई और एनटीपीसी विद्युत व्यापार निगम लिमिटेड के द्वारा ये शुरू की गई, ठीक है। यहाँ पर लिखा है ये परियोजना लागू 25 वर्षीय विद्युत खरीद समझौते की अवधि हेतु नवीकरणीय ऊर्जा सेवा कंपनी मॉडल के तहत एनवीवीएन द्वारा ये इसको बनाया गया। अब परियोजना से संबंधित अन्य तथ्य क्या है, प्रतिवर्ष विद्युत इतनी इसमें चौदह दशमलव नौ लाख यूनिट उत्पादन होगा। कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन प्रतिवर्ष कमी होगी एक हज़ार साठ टन की, और कार्बन डाइऑक्साइड जीरो कार्बन वैसे भी उत्सर्जन जो है लक्ष्य बना रखा है। और परियोजना आईआईटी जोधपुर के परिसर में चौदह भवनों पर स्थापित की गई, भवनों की छत पर स्थापित की गई। इसमें आईआईटी जोधपुर की आवश्यकता पूरी होगी, पंद्रह प्रतिशत बिजली से मिलेगी। तो ये जोधपुर के लिए इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर जो मतलब अपनी जोधपुर की जो आईआईटी की छत पर इन्होंने सौर के वो सोलर पैनल लगाए होंगे और फिर क्या किया है, उससे विद्युत उत्पादन कर रहे हैं। तो ये काफ़ी एक अच्छी पहल है, है ना। तो इसके साथ साथ ये पूरा यहाँ पे लिखा है, देखिए एनटीपीसी की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी एनटीपीसी विद्युत व्यापार निगम लिमिटेड, एनबीवीएन का जो आया था अभी पहले ऊपर नाम, आप सोच रहे होंगे एनबीवीएन क्या है, का परियोजना शुरू की है। और इसमें क्या किया है, पहली रूफटॉप सौर फोटोवोल्टिक द्वारा आईआईटी जोधपुर के द्वारा ये शुरुआत की गई है। एनबीवीएन के गठन वर्ष 2002 में देश में विद्युत व्यापार की क्षमता का उपयोग करने हेतु N T P N T P C द्वारा इसको किया गया शुरुआत, ठीक है। पूर्वोत्तर भारत की पहली एयरलाइन, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, पूर्वोत्तर भारत की पहली एयरलाइन जेट विंग्स एयरवेज जो है वो शुरू की गई जून 2023 में। पूर्वोत्तर भारत की पहली एयरलाइन है और किस योजना के तहत, उड़ान योजना जो चली है उसके तहत और नागरिक उड्डयन मंत्रालय के द्वारा, ठीक है। यहाँ पर ये लिखा हुआ है पूरा। इसके बाद ये अगला क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी विकास मंत्रियों की बैठक 2023, इसके बारे में विकास मंत्रियों की बैठक तो ये वाराणसी उत्तर प्रदेश में आयोजित की गई। अध्यक्षता जो है वो केंद्रीय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने की और 11 से 13 जून के बीच इसको आयोजित किया गया, ठीक है। और वर्चुअली इस सभा को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने संबोधित किया। और इस बैठक का सतत इस ये बैठक सतत विकास लक्ष्य जो है, कितने विकास लक्ष्य हैं, सतत विकास लक्ष्य एस डीजी की बात हो रही है यहाँ पर, आ, उसको देखिएगा कितने हैं, मुझे पता है लेकिन आप बताइएगा, ठीक है। उपलब्धियों में तेजी लाने, विकास, पर्यावरण और जलवायु एजेंडा के बीच तालमेल को बढ़ावा देने के लिए सामूहिक रूप से सहमत होने के अवसर प्रदान किया है। तो ये इंपॉर्टेंट है एसडीजी, याद कर लीजिएगा, क्वेश्चन जरूर आता है, ठीक है। पीसीएस में तो दो क्वेश्चन थे इससे रिलेटेड। और इस बैठक के मुख्य दोष, मुख्य सत्र थे, एक तो बहुपक्षवाद, सतत विकास लक्ष्य की दिशा में प्रगति में तेजी लाने के लिए सामूहिक कार्रवाई, और दूसरा था हरित विकास, एक लाइफ पर्यावरण के लिए जीवन शैली दृष्टिकोण, ठीक है। इसके बाद आता है अगला I S O, I S O COPOLCO की चवालीसवीं पूर्ण बैठक 2023। तो ये देखिए I S O COPOLCO ये लिखा है प्लेनरी 2023 की बैठक चौवालीसवीं तेईस से 26 मई 2023 के बीच हुई नई दिल्ली में, भारतीय मानक ब्यूरो को द्वारा हुई। और I S S, I S O COPOLCO क्या है, एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन, I S O की एक समिति है ये, और मानकीकरण प्रक्रिया में उपभोक्ता हितों को ये बढ़ावा देता है कि कोई भी प्रोडक्ट बनाए उसके मानक सारे तैयार करना, उससे रिलेटेड है, ठीक है, उपभोक्ताओं के लिए लाभ मिले इसके लिए। तो ये I S O के बारे में पढ़ लेते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मानव संगठन, मानक संगठन की बात हो रही है यहाँ पर। तो ये जो है एक अंतर्राष्ट्रीय निकाय है, इसमें कुल एक सौ अड़सठ देश शामिल हैं। मुख्यालय इसका जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और उन्नीस सौ सैंतालीस में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। तो I S O की ये फुल फॉर्म है, अंतर्राष्ट्रीय मानक संगठन। अगला है एशिया की पहली उपसमुद्रीय अनुसंधान प्रयोगशाला, ये कहाँ पर जो है इसका अनावरण किया गया, तो ये इसका मई 2023 में, और I M I T M P U Pune में इसका जो है अनावरण किया गया, पुणे। याद रखिएगा। इस प्रयोगशाला का नाम सेंटर फॉर सबसी, ठीक है, सबसी, ये वाला सबसी होगा, इंजीनियरिंग रिसर्च है। इसका विकास M I T V W P U के पेट्रोलियम इंजीनियरिंग विभाग द्वारा किया गया है। इसे एकर एंकर सॉल्यूशंस के साझेदारी में विकसित किया गया है, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है, बहुविषयक प्रतिभा को बढ़ावा देकर वैश्विक तेल और गैस उद्योग के लिए प्रशिक्षण और शिक्षा में क्रांति लाना। तो वैश्विक तेल और गैस के उत्पादन के रिले, से रिलेटेड लोगों को प्रशिक्षित करना इसका उद्देश्य है। डिजिटल इंडिया अधिनियम पर डिजिटल इंडिया डायलॉग 2023, तो इसका जो आयोजन हुआ 23 मई 2023 को मुंबई में हुआ। किसके द्वारा? इलेक्ट्रॉनिक्स एवं IT मंत्रालय के द्वारा, ठीक है। डिजिटल इंडिया अधिनियम 2023 क्या है? भविष्य के लिहाज से तैयार किया गया एक कानून जिसका उद्देश्य मौजूदा IT अधिनियम को बदलना और भारत के प्रौद्योगिकी लक्ष्यों को हासिल करने के लिए एक मजबूत कानूनी ढांचा प्रदान करना है। जी ट्वेंटी की आपदा जोखिम न्यूनीकरण कार्य समूह की दूसरी बैठक कहाँ पर आयोजित की गई? तो इसका उत्तर है मुंबई में। कहाँ पे आयोजित की गई? मुंबई में आयोजित की गई। किसकी अध्यक्षता में? भारत की। और 23 से 25 मई के बीच उद्देश्य क्या था? रचनात्मक वित्तीय तंत्र की जांच और अवसरों की पहचान करके विशिष्ट समुदायों पर पड़ने वाली आपदा के प्रभाव को कम करना है, ठीक है। यानी कि जो ये आपदा आती है, जोखिम लोगों को परेशानी होती है, बाढ़ आ जाती है, कहीं सूखा पड़ता है, तो उस चीज़ को कम करना। रंग भेद के विरुद्ध महात्मा गांधी के सत्याग्रह की 130वीं वर्षगांठ, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जून 2023 में हुई। कहाँ? डरबन, दक्षिण अफ्रीका में। किसके द्वारा? भारतीय नौसेना के द्वारा। इस हेतु भारतीय नौसेना का उद्दपे युद्धपोत जो है आईएनएस त्रिशूल 6 से 9 जून 2023 के मध्य डरबन अफ्रीका के दौरे पर रहा था, ठीक है। तो ये रंग भेद के लेकर आपको पता ही होगा कि क्या है। और यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ, पीटर मेरिट्स वर्ग इस रेलवे स्टेशन घटना क्या है, 7 जून अठारह सौ तिरानवे को ट्रांसवाल में प्रिटोरिया की यात्रा के दौरान गांधी जी पहली बार पीटर मैरिट्स वर्ग स्टेशन पहुंचे थे। गांधी जी को, जो कि टिकट खरीदकर प्रथम श्रेणी के डिब्बे में बैठे थे, एक यूरोपियन के कहने पर डिब्बे से निकाल दिया गया था, क्योंकि उसके अनुसार प्रथम श्रेणी के डिब्बे में कुली व अश्वेतों को अनुमति नहीं थी और अश्वेत में आते थे इंडियंस। इस घटना को ट्रिगर माना जाता है कि गांधी जी को नस्लीय उत्पीड़न के विरुद्ध लड़ाई और सत्याग्रह के जन्म के लिए प्रेरित किया। तो ये चीज़ उन्होंने सत्याग्रह किया था, ठीक है। तो ये पूरी इसकी 130वीं वर्षगांठ थी, उन्नीस अठारह सौ तिरानवे से आप जोड़ के देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर इम्पॉर्टेंट है। और 9 जनवरी 1915 को दक्षिण अफ्रीका से भारत जो है कौन वापस आ गए थे? गांधी जी आ गए थे। और 9 जनवरी को तभी हम क्या मनाते हैं? प्रवासी भारतीय दिवस। अगला है नोरोडोम सिहामोनी। रोनोडोम सिहामोनी भारत की यात्रा पर रहे, तो ये किस देश से संबंधित थे? तो ये कंबोडिया के राजा हैं, ठीक है। 29 से 31 मई के बीच ये भारत की यात्रा पर रहे। ये उनकी पहली भारतीय यात्रा थी। इस यात्रा के दौरान उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से बात की और आपस में जो है द्विपक्षीय बात हुई और आपसी संबंध मजबूत बनाने के लिए। कंबोडिया क्या है? इसकी राजधानी है नोम पेन, ठीक है, नोम पेन इसकी राजधानी है। ये दक्षिण पूर्व एशियाई देश है, याद रखिएगा, दक्षिण पूर्व एशियाई देश है, एशिया का ही है लेकिन दक्षिण पूर्व में है। और इसकी मुद्रा जो है वो कंबोडियन रियाल है। अगला है क्वेश्चन यहाँ पर इंडिया रैंकिंग 2023, ये क्या चीज़ है यहाँ पर देखते हैं। तो ये देखिए इंडिया रैंकिंग 2023 ये राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग रूपरेखा के तहत उच्च शिक्षण संस्थानों की राष्ट्रीय स्तर पर रैंकिंग देता है। 5 जून 2023 को इसको जारी किया गया। किसके द्वारा? केंद्रीय एवं शिक्षा केंद्रीय शिक्षा एवं विदेश राज्य मंत्री डॉक्टर राजकुमार रंजन जी के द्वारा। रैंकिंग में कुल मिलाकर चार श्रेणियां थीं, एक तो सभी क्षेत्रों में, दूसरा केवल विश्वविद्यालयों में, तीसरा अनुसंधान संस्था में और चौथा कॉलेजेस में। नौ विषय थे, इंजीनियरिंग, प्रबंधन, फार्मेसी, वास्तुकार, दंत चिकित्सा, कृषि, संबद्ध एवं नवाचार शामिल थे और चिकित्सा कानून ये सब भी थे। तो इसमें देखिए पूरा अंक कितने कितने वेटेज है, इससे रिलेटेड था, ये पूरी पांच श्रेणियां थी, वेटेज मिलना था। इसमें नंबर वन पे कौन रहा है, तो नंबर वन पे आईआईटी मद्रास रहा है, तमिलनाडु। दूसरे पर आईआईएससी यानी कि भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु कर्नाटक, तीसरे पे आईआईटी दिल्ली नई दिल्ली, चौथे पे आईआईटी बॉम्बे और पांचवें पे रहा है आईआईटी कानपुर उत्तर प्रदेश। इंपॉर्टेंट है ये उत्तर प्रदेश के पर्पज़ से। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, विश्वविद्यालयों की श्रेणी में शीर्ष पे बेंगलुरु रहा है, कॉलेजों की श्रेणी में मिरांडा हाउस दिल्ली रहा है नंबर वन पे और हिंदू कॉलेज दिल्ली जो है वो दूसरे नंबर पे रहा है। और ये देखिए विश्वविद्यालयों की श्रेणी में बीएचयू जो है हमारा यूपी वाला वो पाँचवें स्थान पे रहा है। शोध के क्षेत्र में ही देखिए यहाँ पर आपको बेंगलुरु नंबर वन पे रहा है और इंजीनियरिंग के क्षेत्र में चेन्नई आईआईटी चेन्नई जो है वो नंबर वन पे रहा है। फार्मेसी के क्षेत्र में हैदराबाद नंबर वन पे रहा है, national institute of pharmaceutical education and research Hyderabad और जामिया हमदर्द दिल्ली ये दूसरे स्थान पे रहा है। मेडिकल के क्षेत्र में एम्स नंबर वन पे रहा दिल्ली वाला, ठीक है, और चंडीगढ़ का जो पीजीआई है वो सेकंड नंबर पे रहा। और डेंटल की स्थिति में चेन्नई जो है Saveetha institute of medical and technology research ये नंबर वन पे रहा। मणिपाल कॉलेज एवं डेंटल साइंसेज मणिपाल कर्नाटक ये दूसरे स्थान पर रहा। ऐसी लॉ, कृषि इन सबसे रिलेटेड है, इसमें दिया हुआ है सब। तो काफ़ी कुछ इसमें सारे सबको अपनी अपनी ग्रेड मिली है। जी ट्वेंटी के रोजगार कार्य समूह की तीसरी बैठक 2023 में कहाँ संपन्न हुई? तो ये जो थी ये जी ट्वेंटी की रोजगार कार्य की जो संपन्न हुई वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में संपन्न हुई। आईएलओ आप जानते होंगे आईएलओ क्या है, तो इसके मुख्यालय जिनेवा में है और इसकी रोजगार कार्य की और ये जो है अध्यक्षता भारत ने की इक्कीस से दो, इक्कीस मई से दो जून के बीच और एक जून को इकतीस मई से एक इकतीस मई से दो जून के बीच, ठीक है। ये यहाँ पर दी हुई है, इसके बारे में ये पढ़ लीजिएगा। और ये बताइएगा कि जो अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस कब होता है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसी से रिलेटेड है इसलिए पूछ रही हूँ। स्वच्छ जल से सुरक्षा अभियान की प्रगति रिपोर्ट, तो ये जो प्रगति रिपोर्ट है ये एक जून 2023 को जारी की गई केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत के द्वारा। आयोजन जो था एक अक्टूबर 2022 से इकतीस मार्च 2023 तक, इतना लंबा चला था। और मिशन जो था जल जीवन मिशन था। और इसमें घरेलू गांव में घरेलू स्तर पर पानी की गुणवत्ता का परीक्षण करना, स्कूल और आंगनबाड़ी केंद्रों में पानी की गुणवत्ता का परीक्षण करना, रासायनिक मापदंडों और जीवाणु तत्व संबंधी मापदंडों से ये पानी की जो है उसकी गुणवत्ता का पता लगाना था, ये सब था इसमें। जल जीवन मिशन के बारे में आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 15 अगस्त 2019 को इसकी शुरुआत की थी, घोषणा की थी। इसका उद्देश्य है प्रत्येक ग्रामीण परिवार को नियमित और दीर्घकालिक आधार पर निर्धारित गुणवत्ता के साथ पर्याप्त मात्रा में पेयजल का मिलना, उन्हें पेयजल मिलना चाहिए, ठीक है। तो ये सब इसमें दिया हुआ है। अगला है F S S A I हेतु राष्ट्रीय प्रशिक्षण केंद्र, इसके बारे में बात हो रही है यहाँ पर। तो इसके बारे में यहाँ पर आपको बता दें कि इसका उद्घाटन जो है प्रशिक्षण केंद्र का वो 31 मई 2023 को किया गया गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सुरक्षित एवं पौष्टिक भोजन हेतु प्रतिबद्ध। उद्घाटनकर्ता कौन थे? डॉक्टर मनसुख मांडविया थे, केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय मंत्रालय से रिलेटेड थे। कार्य कार्य जो है वो कर्मचारियों को प्रशिक्षण प्रदान करना है। अन्य नाम है लोक स्वास्थ्य अर्पण भवन। और दोषी पाए जाने पर F S S A I अधिनियम 2023 के अनुसार कार्रवाई की जाएगी, ठीक है। तो इसमें ये सब दिया हुआ है और इसका प्रशिक्षण केंद्र है पूरा, यहाँ कहाँ बना है ये याद रखिएगा, इम्पोर्टेंट है। और वीडियो ज़्यादा बड़ी ना हो इसलिए दोस्तों अब थोड़े जो आगे के क्वेश्चन है वो हम अगली वीडियो में करेंगे। और वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। पूरी ये बुक हम कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में।